हम अंजनी सुत बजरंग बली की कथा सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई भरत समान जिने स्री राम दुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं ही राम भरत्य हनुमार तुम तो हो बड़ बलवार ये राम भक्त हनुमार तुम जो हूँ बड़ बलगार गौत मरे सीन शाप दिया था माता अंजनी को कहने लगे कि तुम कुमारी ही माता बन जाओ बोली अंजनीर इस वरिये मैं होने ना दूँगी अपने आपको एक गुफा में मैं बंद कर लूँगी किसी पुरुस को देखू ना मैं ये होगा कैसे जाएगा ये शाप तुम्हारा बिर था ही ऐसे अपने आपको एक गुफा में उसने बंद किया छोटा सा एक छित्र था बस जिसमें आए हवा हुआ है क्या फिर इससे आगे तुम्हें बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई भरत समान जिन्हें स्री राम बुलाते हैं हम कता सुनाते हैं हे राम भक्ति हनुमार तुम तो हो बड़ बल्यार ते राम भक्ति हनुमार तुम तो हो बड़ बल्यार मोहन रूप जो विशनो जी ने भोले को दिखलाया काम भेग फिर भोले जी को रूप देख चड़े आया काम भेग अब भोले जी से रोका ना जाए प्रम्हा जी ने फिर बत लाया उनको एक उपाए गुफा अंजना बैठी जिसको गवतम रिसी का स्रां कान में उसके डालो बिंदू जाकर भोले आओ काम भेग ये आपका तो यू व्यरत न जाएगा कौतम रिसी का साप भी भोले सच हो जाएगा गुफा द्वार पर जाकर भोले अलख जगाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिन्हें स्रीराम बुलाते हैं तम कथा सुनाते हैं हे राम भक्ति हनुमान तुम तो हो बड़े बर्वान हे राम भक्ति हनुमान तुम तो हो बड़े बर्वान बोले जी की अलख जो अंजना के कान पड़ी पैठी धान लगा कर थी वो सुनकर हुई खड़ी बोली अंजना जोगी मुझको बाहर नायाना बंग करना है शाप्रसी का मैंने है ठाना कहने लगे भोले है देवी हमें लगी है प्याँ पानी पीने से पहले तुम्हें मंत्र देंगे खाँ अपने कान को इस छित्र के पास मिलाओ तुम्ह बिना तच्छिणा किसी का पानी ना पीते है हम कान में वो फिर अंजनी मा के वेग पढ़ाते है पावन कथा सुनाते है भाई भरत समान जिने स्रीराम गुलाते है तम कथा सुनाते है हे राम भक्ति हनुमात तुम्हों बड़े बल्वात हे राम भक्ति हनुमात तुम्हों बड़े बल्वात पोली अंजनी है जो की ये क्या है तुमने किया सच ही हो गया साप आज जो रिसिगाउ तम ने दिया कहने लगे के हे अंजनी इसको ना समझो सा ऐसे वैसे ना जोगी हम खुद है भोले ना होगा जो ये बालक वो बना पीर कहाएगा कॉमार भी भंग तुम्हारा ना हो पाएगा राम भक्त इसे लोग कहेंगे और नाम हनुमार मत समझो ये श्राप है तुमको ये तो है वरदा भोले नात तो फिर कैलास पे लोटे ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिन्हे श्री राम बुलाते हैं तम कथा सुनाते हैं हे राम भक्त हनुमार तुम तो हो बड़े बल्यार हे राम भक्त हनुमार तुम तो हो बड़े बल्यार पावन के जर्ये कान से होकर ये हैं गर्ब में आए इसलिए तो बजरंगी है पवन पुत्र कहलाएं किंतु गर्ब में पढ़ गई इनको बानर की छाया इसलिए तो बानर जैसा रूप इन्होंने बनाया पजपन से ही हुए है ये तो बड़े वीर बल्यार बोले जीने जैसा कहा था रखा नाम हनुमार देखके एक दिन आस्मान में लटक रहा फलला उड़कर पहुँच गए बजरंगी ऐसा किया कमार समझ के फल वो सुर्यदेव को निगल ही जाते है पावन कथा सुनाते है भाई भरत समान जिने श्री राम बुलाते हैं तम कथा सुनाते हैं ए राम भरत्य हनुमार तुम तो हो बड़ बलवार सुर्यदेव को जो निगलातो हुआ घोर अंधिकार तुम तो हो बड़ बलवार सारी ही स्रिष्टी में मच गई फिर तो हाहा का सारे देवी देव तभी तो होने लग व्याकुल हनुमत निगल गए सूरज को समझ के मीठा फल हो ए कत्रित वो हनुमान के पास में फिर आए बाहर निकालो सूर्य देव को रहे है समझाए जित्डी बालक की तरहाना मान रहे हनुमान क्रोध में भरकर इंड्र देव ने वच्च लिया है ता वच्ज प्रहार से हनुमान मुर्छित हो जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिन्हें स्रीराम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्त हनुमान तुम तो हूँ बड़ बर्मान हे राम भक्त हनुमान तुम तो हूँ बड़ बर्मान फिर तो पवन देव ता आये सुत का जानने हाई ये क्या किया है इंद्र देव वो हुए क्रोध सेला छोटे छोटे पालक पे कर दिया वज्र प्राहा मेरा भी अब क्रोध देख लो तुम और ये संसा इंद्र देव ने फिर तो दिखाया उनको अपना तो सब हुए व्याकुल पवन देव ने लिया पेक को रो सास भिलेना सबका फिर तो हो गया था दुसरवा प्रमा जी फिर पवन देव से बोले हात पसाओ हनुमान की वज्ज देह प्रमा जी बनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई वरति समान जिन्हे स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं ही राम भक्ति हनुमान तुम दो हो बड़ बलवान ही राम भक्ति हनुमान तुम दो हो बड़ बलवान अवन देवने ब्रह्माजी की लिंतीली है मा वच्र देह का ब्रह्माजी ने दिया उन्हें वर्दा सूर्य देव हनुमान के मुख से फिर आए है बाहर हुआ उजाला सब देवों ने बोली जै जै कार खेलत खेलत फिर वो एक जंगल में आते हैं रिसी मूख के पुत्र देख उनको डर जाते हैं उचल कूद फिर उने देख कर करने लगे हनुमान रिसी मूख से करी सिकायत फिर बच्चों ने आ रिसी मूख के साप से वो बल अपना भुलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई भरत समान जिन्हें स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्ति हनुमान तुम तो हूँ बड़ बल्यों हे राम भक्ति हनुमान तुम तो हूँ बड़ बल्यों किस किंधा परवत पर फिर तो हनुमान आए वानर राज सुक्रियूने से नामे लिया मिलाए राजा जसरत के घर जन में पुर्सों तमस्रीरा खुसी मनाए नगरी सारी हो रह मंगल का भोले बाल रूपी नर्सन राम के चाहते हैं इसलिए हनुमान को अपने पास बुलाते हैं बोले तुम बानर बन जाओ और मैं बनू मदारी बाल रूपी राम छबी दोनों देखेंगे प्यारी बन के मदारीय योध्या में वो खेल दिखाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिने स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भग्ते हनुमान तुम तो हो बड़ बलवान हे राम भग्ते हनुमान तुम तो हो बड़ बलवान चर्चा छिडी अयोध्या में एक आया अजब मदारी वानर का वो खेल दिखाये देखे नगरी सारी पुरसोतम स्री राम खेल को देखन चाहते हैं राजा दसरत फिर उनको महलों में बुलाते हैं बोले ने फिर बजरंगी संग ऐसा खेल दिखाया बोले राम ये बानर तो है मेरे मन को भाया ये बानर तो मैं रखूंगा बोले है स्री राम लेकिन खेल दिखाकर भोले कर गए है प्रस्था माने ना स्री राम तो लेकिन रूठ ही जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई भरत समान जिने स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भत्य हनुमान तुम तो हो बड़ बल्वान राम भत्य हनुमान तुम तो हो बड़ बल्वान राजा तस रतने फिर तो है बानर कई मगाएं माने ना स्री राम वही तो बानर लेना चाहें अपने मंत्री को राजाने खोजन है भेजा खोजत खोजत आये मंत्री परवत किसकिंधा वानर राज सुक्रीवन आकर उनको सीस जुकाया बुला लिया हनुमान उनके संग में अयोध्य पठाया भक्त और भगवान कफिर तो ऐसा मिलन हुआ फिर बोले स्री राम हम ये लीला रहे दिखा अब तुम जाओ हनुमान हम बनवास को आते हैं पावन कफा सुनाते हैं बाई बरत समान जिन्हें स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्ति हनुमान तुम तो हो बड़े बलवान हे राम भक्ति हनुमान तुम तो हो बड़े बलवान चोदाह वरस को सिरी राम जब आये हैं वनवास बलिबद करके सुग्रियू से फिर किये मित्र ताखा सीता मा की खोज में निकली सब वानर सेना लंका जाने के लिए हैं हनुमान को चुना सिरी राम की आग्या लेकर ऐसी भरी उडारी सौयो जन का सागर लांगा और लंकिनी मारी सीता माता को जागर के किया है फिर पेडा बाग उजाणा और अच्छे का कर दिया काम तमाँ सोने की लंका को जला के राख बनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिने स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्त्य हनुमा तुम् दो हो बड़े बलवाँ बना किसे तू फिर कर दी है लंका नगर चढ़ाई डटे रहे स्री राम के संग में जब भी मुसीबत आई अपनी गदा से जाने कितने दानों मारे हैं स्री राम के बोल रहे मुख से जैकारे हैं लखन लाल और मेगनात में युद्ध हुआ भारी मेगनात ने जब लक्षमन को सत्ती थी मारी सुर्योद ऐसे पहले जाकर संजीवन लाएं भरत समान राम प्रभू ने भाई बत लाएं राम प्रभू तुमें कुछ हो करके गले लगाते हैं पावन कथा सुनाते हैं बाई भरत समान जिने स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़े बलवान हे राम भक्त हनुमान तुम तो हो बड़े बलवान लंका विजय करलोट सभी जब योध्या आते हैं सिरी राम ने सबको ही उपहार भी बाटे हैं मोती की माला हिस्से में आपके आई हैं तोड़ी मोती माला ता तो तले चबाई हैं लंका पती विभीशन ने फिर कह दी ऐसी बाद तोड़ी मोती माला आकिर है बानर की जाद इतने कीमती मोती तुमने क्यों विखराए हैं क्या हिरते में तेरे भी सी आराम समाए हैं फाड के सीना सी आराम का दरस कराते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिने सी आराम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भख्य हनुमान तुम तो हो बड़ बल्यों तुम तो हो बड़ बल्यों वीरों के है वीर ये अपने महाबीर हनुमान राम भक्त है बड़े निराले गुण और बल्की खार स्री राम की आज्या कासद पालन है करते भूत पेत और दुर्जन दुष्ट भिनाम से ही डरते हे बजरंग बली रखना हम पे किरपा की छाया डी अस पालन सुमर सारता तेरा ही गुन गाया हंस राजरे लहन ने बनाया सोनो टिक चैनल सुनेगा जो भी इस गाता को होंगे काम सफ़ों वोजी सुरेस से लाखों भक्त भिसीस जुकाते हैं पावन कथा सुनाते हैं भाई भरत समान जिने स्री राम बुलाते हैं हम कथा सुनाते हैं हे राम भक्त हनुमात तुम तो हुआ बड़ बर्मात